नमस्कार दोस्तों मैं हूँ नीराज और आप देख रहे हैं दुनियादारी दोस्तों मुंबाई के डिवाई पाटिल स्टेडियम में मुंबाई इंडियन्स और राजिस्थान रोयल्स के बीच खेले गए मैच में राजिस्थान रोयल्स ने मुंबई इंडियन्स को ह्रा दिया है बात करें मैच की तो मुंबई इंडियन्स की कप्तान रोहित ने टॉस जीत कर पहले गेध बाजी चुनी राजिस्थान रोयल्स ने पहले बल्लेबाजी करते हुए 20 over में 8 विकट पर 193 रन मनाए लग्च का पीछा करने उत्री मुंबाई इंडियंस 20 ओवर में 8 विकेट पर 178 रही बना पाई राजिस्तान रोयल्स की सीजन में यह लगतार दूसरी जीत है तो वहें मुंबाई इंडियंस की यह लगतार दूसरी हार है दोनों टीमों को इस सीजन में यह दूसरा मुकाबला था राजिस्थान ने अपने पहले मैच में संराइजर हैदरबाद को 61 थर आया था तो वहें मुंबई को अपने पहले मैच में डेली कैप्टल से हार जेलनी पड़ी थी मुंबई के खिलाब जीत हासिल करने के बाद राजिस्थान रोयल्स आईपियल 2022 की कोईन टेवल में टॉप पर पहुँच चुकी है तो वहें मुंबई इंडियन्स नौवे स्थान पर है इससे पहले मुंबई इंडियन्स के लिए तिलक वर्वा ने सबसे ज़्यादा 61 ठर मनाए ओपनर इसान की सन ने भी अर्शतक लगाया हाला कि केरण पलाड 24 गेद में 22 रन ही बना पाए वह मैच की आखरी गेद पर आउट हुए राजिस्तान की ओर से नौवदीज सैन्य और इवजएद चाहल ने दो-दो विकट लिये ट्रेंड बोल्ट, प्रिसिद्ध कृष्णा और रवीचंद अस्विन ने भी एक-एक विकट चटकाए बात करें राजिस्तान की तो राजिस्तान की ओर से जौस बटलर ने सतक जड़ा हलाकि राजिस्तान रोयल्स ने आखरी दो वर में 11 रन बनाए और 5 विकट गरवाए 18 वर के बाद राजिस्तान का स्कोर 3 विकट पर 182 अन्थ था इसके बाद जस्पीद बुम्रा ने हैटमायर और बटलर के विकट लिये टाइवल मिल्स ने नवदीव सैनी और रियान पराग के विकट छटके और अस स्विन रॉन आउट हुए इस मैच के लिए रोही सर्मा ने अपनी प्लेइंग 11 में कोई बदलाव नहीं किया था तो आई संजू सैंसन ने नथर कुल्टर नाइल की जगए नवदीव सैनी को प्लेइंग 11 में जगए दी थी तो दोस्तों अभी के इस वीडियो में बस इतना ही तमाम अप्लेट्स के लिए आप बने रहिए दुनियादारी के साथ